जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का success world MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में bihar police constable एग्जाम के लिए लूसेंट बुक से प्रैक्टिस सेट 12 को कवर करेंगे। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आपका बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न है, हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? मेडागास्कर, बोर्नियो, सुमात्रा या फिर डी मिंडनाओ। आप लोगों को आंसर करने के लिए लाइव चैट का ऑप्शन दिया गया है। तो अगर आप लोगों को किसी भी प्रश्न का आंसर पता है तो आप लोग लाइव चैट में अपना अपना आंसर जरूर करेंगे। तो देखिए, हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप जो है ये मेडागास्कर द्वीप है। फर्स्ट ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। दूसरा प्रश्न है, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है, कहाँ होती है? जांघ में, जबड़े में, भुजा में या डी गर्दन में। तो देखिए, शरीर की सर्वाधिक प्रबल यानी कि मजबूत अस्थि जो होती है ये जबड़े में होती है। नाम क्या है? तो मैंडिबल है, ध्यान रखना है। और पूछे कि शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है, तो याद रखना है ये फीमर है और ये हड्डी जांघ में पाई जाती है। शरीर की सबसे छोटी हड्डी पूछे तो स्टेप्स है, याद रखना है, स्टेप्स हड्डी है जो कान की हड्डी होती है। तो शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है जबड़े में। बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। तीसरा प्रश्न है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सोच समझकर आंसर करना है। चलिए, तो देखिए बहुत ही आसान प्रश्न है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो ये विक्टोरिया झील है। सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग करंट अफेयर्स की क्लास करना चाहते हैं तो कल से इसी चैनल पर डेली सुबह छः बजे करंट अफेयर्स का क्लास होगा, तो आप लोग कर सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आप लोगों से एक भी सेशन मिस ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है वह कौन सी परत है? सोच समझकर आंसर करना है। चलिए, तो देखिए वातावरण की वह परत कौन सी है जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है? तो ये है आयन मंडल। सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। आप लोग इमेज में देख सकते हैं, वायुमंडल की सबसे पहली परत क्षोभ मंडल है, दूसरी परत समताप मंडल, तीसरे स्थान पर मध्य मंडल है, चौथे स्थान पर तापमान और पांचवें स्थान पर बाह्य मंडल है।
और देखिए मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं घटित होती है ये क्षोभ मंडल में ही घटित होती है। समताप मंडल में ही ओजोन लेयर पाया जाता है। ओजोन का सूत्र पूछा जाता है O3 होता है, ध्यान रखना है। आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके बताएंगे कि वायुमंडल की इन पांचों में से कौन सी परत है जो सबसे ठंडी परत होती है। इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन है? और देखिए प्रत्येक स्टूडेंट को लाइव चैट में आंसर करते जाना है और बिहार पुलिस एग्जाम के लिए आपको दो टाइम पर क्लास करना है, एक साढ़े आठ बजे और दूसरा नौ बजे जो अभी चल रहा है, तो दोनों टाइम पर आपको क्लास लेना है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब जो ही बच्चे लाइव चैट में अमेरिका को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। अमेरिका देश की संविधान प्रथम लिखित संविधान है। विश्व में सबसे बड़ा संविधान पूछे तो अपना भारत का है, ध्यान रखना है। जावा और सुमात्रा द्वीप किस देश में स्थित है? चलिए आंसर करेंगे। और देखिए अगर आप लोगों को किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो देखिए जावा और सुमात्रा द्वीप जो है ये इंडोनेशिया में स्थित है। सी ऑप्शन सही जवाब है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, जापान की राजधानी टोक्यो है। निम्नलिखित में से किस नदी को बंगाल का शोक के रूप में जाना जाता है? चलिए देखिए आपको यहाँ से तीन प्रश्न याद रखना है। पहला प्रश्न तो बंगाल का शोक किसे कहा जाता है? तो दामोदर नदी को। दूसरा प्रश्न बिहार का शोक कोसी नदी को। तीसरा प्रश्न चीन का शोक तो वांगहो नदी को यहाँ पे लिख देते हैं, वांगहो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। निम्नलिखित भारतीय नदियों में से कौन ऐश्वरी ज्वारनद मुख बनाती है? ये प्रश्न आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिए। चलिए आंसर बताएंगे। इन चारों ऑप्शन में से कौन सी नदी है जो ऐश्वरी यानी कि ज्वारनद मुख बनाती है? तो देखिए आपको मैप से समझाते हैं। इधर देखिए आपका हो गया गल्फ ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी इधर है और इधर अरब सागर है। तो देखिए इधर के साइड की जितनी भी नदियां इधर बंगाल की खाड़ी में गिरती है, पूर्वी क्षेत्र की नदियां, वो डेल्टा का निर्माण करती है। और इधर की साइड यानी कि अरब सागर में गिरने वाली जितनी भी नदियां हैं ये ऐश्वरी का निर्माण करती है। तो आपको ध्यान रखना है पूर्वी क्षेत्र की ओर गिरने वाली सारी नदियां डेल्टा का निर्माण करती है और पश्चिमी ओर गिरने वाली जितने भी नदियां हैं वो ऐश्वरी का निर्माण करती है। तो ऑप्शन में देख सकते हैं, ऑप्शन में ताप्ती जो है ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है यानी कि ये ऐश्वरी का निर्माण करेगी। तो सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है?
चलिए आंसर बताएंगे। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब जो भी बच्चे अरुणाचल प्रदेश को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। मानस राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाता है तो ये असम में है। काजीरंगा नेशनल पार्क पूछा जाता है तो ये भी असम में है, ध्यान रखना है। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। चलिए आंसर बताएंगे। पर्यावरण मित्र, पर्यावरण श्री, वृक्ष मित्र या तरुण मित्र। तो देखिए पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? तो ये है वृक्ष मित्र। सी ऑप्शन सही जवाब है। महासागरों में जल स्तर वृद्धि का क्या कारण है? और देखिए अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो सभी लोग सेशन को दिल से लाइक करेंगे और सेशन को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। तो देखिए महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण है ध्रुवीय प्रदेश में बर्फ का पिघलना। ए ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है, बहुत ही आसान प्रश्न है। चलिए तो देखिए वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है वृक्षों द्वारा। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है? देखिए ऑप्शन में राज्य का नाम नहीं दिया गया है, इसलिए सोच समझकर आंसर करना है। तो किस क्षेत्र को भारत का चावल कटोरा कहा जाता है? तो ध्यान रखना है कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र। सी ऑप्शन सही जवाब है। जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को दिया गया है? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए जवाहर सुरंग जो है ये नाम दिया गया है बनिहाल दर्रा को। सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। शिपकिला दर्रा को ध्यान रखना है, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि शिपकिला दर्रा भारत के किस राज्य में है, तो ये हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक मात्रा में केसर मिलता है। चलिए तो देखिए पंद्रह के लिए राइट आंसर जो भी बच्चे ऑप्शन बी को किए हैं बिल्कुल सही जवाब है। जम्मू कश्मीर में सबसे अधिक मात्रा में केसर मिलता है। राजधानी कहाँ है? तो श्रीनगर है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, केरल का तिरुवनंतपुरम और असम का दिसपुर है। नासिक में किस नदी के किनारे कुंभ मेला लगता है?
चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए, नासिक में किस नदी के किनारे कुंभ मेला लगता है? तो ये गोदावरी नदी के किनारे लगता है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। गोदावरी नदी ये दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है और गंगा जो है ये भारत की सबसे लंबी नदी है। कुल लंबाई की बात करें गंगा की तो 2525 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, ध्यान रखना है। अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? चलिए तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब जो बच्चे सारनाथ को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? चलिए आंसर बताएंगे। ये भी प्रश्न आप लोगों के लिए वीवीआई है, एक नंबर में पूछा जाता है। स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? तो बलदेव सिंह, ध्यान रखना है। डी ऑप्शन सही जवाब है। भारत में फ्रांसिस्को ने अपना सबसे पहला कारखाना कहाँ लगाया था? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए, भारत में फ्रांसिस्को ने अपना सबसे पहला कारखाना जो है ये लगाया था सूरत में। सूरत कहाँ पड़ता है? तो गुजरात में। और गुजरात राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है। पूछा जाता है कि भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ से आपको दो प्रश्नों को याद रखना है। सर्वप्रथम विश्व जल दिवस और दूसरा विश्व पृथ्वी दिवस। देखिए, दोनों में एक महीने का अंतर है। विश्व जल दिवस पूछे तो 22 मार्च को देना है और विश्व पृथ्वी दिवस पूछे तो 22 अप्रैल को देना है। दोनों को ध्यान रखना है। भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के अनुसार राष्ट्रपति सॉरी राष्ट्रपति शासन किसी राज्य के अंदर लागू होता है? चलिए देखिए, इस प्रश्न से संबंधित आपको तीन आर्टिकल को ध्यान रखना है। पहला आर्टिकल है तीन सौ बावन, ये राष्ट्रीय आपात से संबंधित है। दूसरा आर्टिकल है तीन सौ छप्पन, ये जो है राष्ट्रपति शासन से संबंधित है, जो कि प्रश्न में पूछा गया है। और तीसरा एक आर्टिकल है तीन सौ साठ, ये वित्तीय आपात से संबंधित है। तो तीन आर्टिकल को ध्यान रखना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी तीन सौ छप्पन, जो कि राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। और वित्तीय आपात भारत में अभी तक एक बार भी लागू नहीं हुआ है। शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? पूछा गया प्रश्न है।
चलिए, तो आप सभी जानते हैं शुष्क बर्फ किसे कहेंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड को। पृथ्वी के भूपर्पटी में कौन सा तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? देखिए ऑप्शन में धातु के नाम दिए गए हैं। चलिए आंसर बताएंगे। पृथ्वी के भूपर्पटी में कौन सा तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है एल्युमिनियम, याद रखना है। सी ऑप्शन सही जवाब है। और दूसरे स्थान पर लोहा आता है, ध्यान रखना है। और वायुमंडल में सबसे अधिक पूछे कौन सी गैस है, तो ये नाइट्रोजन है। कितना प्रतिशत है? नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा की बात करें तो अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन है। वही बात करें ऑक्सीजन कितना है, तो इक्कीस प्रतिशत के आसपास ऑक्सीजन है, आप सभी जानते हैं। और तीसरे स्थान पर जो है जीरो दशमलव नाइन थ्री परसेंटेज के साथ ये आर्गन है। और चौथे पर है जीरो दशमलव जीरो थ्री प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड, ध्यान रखना है। भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है? चलिए आंसर बताएंगे। भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य, तो ये गुजरात के साथ जाएगा आंसर, बी ऑप्शन सही जवाब है। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में गैस कौन सी है? चलिए आंसर करेंगे। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? नाइट्रोजन तो है नहीं, यहाँ पे क्या पूछ रहा है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा कौन सा है? आर्गन है, ध्यान रखना है। सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। आर्गन की प्रतिशत मात्रा की बात करें जीरो दशमलव नाइन थ्री परसेंटेज है। वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व कौन सा है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व जलवाष्प है। महाद्वीप जहां मानव से संबंधित जीवाश्म सबसे अधिक मिले हैं कौन सा महाद्वीप है? और देखिए अगर आप लोगों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग सेशन को लाइक करें। तो कौन सा महाद्वीप है जहां मानव से संबंधित जीवाश्म सबसे अधिक मिले हैं? तो ये एशिया महाद्वीप है। भारत में सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए बात करें सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व की, तो ये किस प्रदेश में है? तो मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में सोयाबीन सबसे ज़्यादा सबसे अधिक होता है। पूछा जाता है कि सोयाबीन सबसे अधिक कहाँ पर मिलता है, तो मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं?
चलिए तो देखिए अगर बात करें वर्तमान समय की तो वर्तमान समय में छः मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। अगर पूछे कि मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे तो सात मौलिक अधिकार थे। कौन सा अधिकार हटा दिया गया है? तो संपत्ति का जो अधिकार था इसे हटाकर अब कानूनी अधिकार बना दिया गया है। और ये भी पूछा जाता है कि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटाकर किस अनुच्छेद में रखा गया है, तो अनुच्छेद तीन सौ ए में रखा गया है, ध्यान रखना है। फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन से होते हैं? चलिए आंसर करेंगे, फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन से होते हैं? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब है लाल, नीला और हरा। देखिए किस ऑप्शन में है? सी ऑप्शन में है लाल, नीला, हरा। गोल क्रांति का संबंध किससे है? चलिए तो देखिए गोल क्रांति का संबंध टमाटर से नहीं होगा, आलू उत्पादन से हो जाएगा गोल क्रांति। और अगर आप ये अंडा उत्पादन किससे संबंधित है तो ये रजत क्रांति से संबंधित है, ध्यान रखना है। टमाटर उत्पादन किससे संबंधित है तो ये लाल क्रांति से है। देश में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को किन राज्यों में सर्वप्रथम अपनाया गया? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए सर्वप्रथम आप सभी जानते हैं राजस्थान में अपनाया गया था। ये पंचायती राज जो है राजस्थान के नागौर से शुरुआत हुआ था। तो देखिए ऑप्शन बी में भी राजस्थान है, ऑप्शन डी में भी राजस्थान है। तो राजस्थान के बाद दूसरा जो राज्य था आंध्र प्रदेश था। तो डी ऑप्शन सही जवाब होगा, ना कि बी होगा। कार्डेमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? चलिए तो देखिए बात करें कार्डमम पहाड़ी की तो ये केरल में अवस्थित है। सी ऑप्शन सही जवाब है। संसद का अधिवेशन बुलाने का काम है। चलिए तो देखिए संसद का अधिवेशन बुलाने का काम है भारत के राष्ट्रपति का। डी ऑप्शन सही जवाब है। देखिए संसद के तीन अंग होते हैं, आप सभी जानते हैं कौन कौन से होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए अगर बात करें राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात तो ये तीन अनुपात दो में है। सी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। और राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो पिंगली वेंकैया ने। यहाँ पे लिख देते हैं पिंगली वेंकैया ने राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया था। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में हम लोगों ने लूसेंट बुक से 35 प्रश्नों को कवर किया। इसी के साथ बारहवां प्रैक्टिस सेट यहीं पर समाप्त होता है।